अमूमन पुलिस अपरादी को पकड़ने के लिए ज्यादा टाइम नहीं लगाती अभी दो मामले ऐसे गर्माई हुए हैं एक पीएफ कमिस्टर का है एक पुलिस के ही एक अधिकारी तिमेश शारी जी अभी तक पुलिस की पाऊंच से बाहर है नमस्का दोस्तों मैं उस अंद अभी ही तो हम लोगा इन्वेस्टिकेशन ही चल रहा है उसमें और उसमें हम कारवाई कर रहे हैं उनको जो भी साक्ष पूरे हो जाएंगे उसको ग्रिफ्तार भी करेंगे और उसके लिए भी तलाश भी चल रहे हुए हुए हैं तो क्या सर्ब महिला के बुरुद कोई है हमने उसके पर पेक्रण पंजी बंदी किया है और उसका इन्विस्टिकेशन मिले कि हम उसके बिकार हैं उसकी पुष्टी सर उने के लिए मेडिकल जान चीए है कुछ ऐस तरह करा गया गया है उसका एक सजोसर्ट के बैयान भी कराए गया है कोट बो यह कयास लगाई जा उनको पकड़ने के लिए प्यास कर रहे हैं उनको पेनाम भी खोशी थे टीमें लगे हुई हैं मैंने खा जल्दी पकड़ने को उसे जो मूख के आरोपी जो थे उसारे हमने पकड़ लिये थे और उनके भी कोशी चल लिए उसमें क्या क्या मतलब जांच की पुष्टी होकर कि अजिए फाइयर होई है या ऐसे ही सर उस माइला के कहने पर कर दिये पीएफ कमिस्टर में जो आद्बंतर की उन जो साली थी विक्रम रावत लेखे उसमें दो केसे से हैं एक मुर्डर का केस है मुर्डर केस में फाइयर में नाम आया था उसके बाद में हम लोगों ने आरो छफाइयर होती है तो लगनी प्रस थो थोड़ सा उस पर रविया ऐसा बनाती है कि आराम से अरीस्ट किया जासे को‐ आप को कोशिश कर रहे है क्या हम लोग कोशिश कर रहे है कुछ जानकरे हम लोग को कर रहे कर रहें कि पकड़ने के प्रयास कर ला कुखा यह दृlicat तो दिच्चक आप लगातर हमारे चनल पे बने रही है लगातर देखते रही है क्या कहेंगे क्या राय है आपकी क्या पुलिसिस में लिदलाली कर रही है या फिर पूरे तरह से काम कर रही है नमस्कार जहिंग